डियर स्टूडेंट्स, मिशन मेरिट के इस वीडियो में आपका स्वागत है, जिसमें हम 2022-23 यूपी बोर्ड का नाइन्थ क्लास का इंग्लिश सब्जेक्ट का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने वाले हैं। और जो बच्चे इस वीडियो को कंप्लीट सॉल्यूशन देखते हैं तो उनको इस इंग्लिश पेपर को पढ़ने में और समझने में बिल्कुल भी तकलीफ नहीं होगी अगर आप इस पूरे वीडियो को शांति से देखते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप इसके सॉल्यूशन का पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर जो नीचे की तरफ डिस्प्ले हो रहा है, आप देख रहे हैं रिबन चल रही है, तो उस पर भी आप संपर्क कर सकते हैं पीडीएफ सॉल्यूशन के लिए। तो यहाँ पहला जो सेक्शन है इसमें जो है महात्मा करमचंद गांधी के द्वारा जो है एक ऑटोबायोग्राफी लिखी गई थी, तो उसका एक छोटा सा पैराग्राफ यहाँ पे दिया गया है। ठीक है, इसमें जो है महात्मा गांधी के दोस्त जो यहाँ पे महात्मा गांधी नरेट कर रहे हैं कि जो है उनका जो दोस्त था वो मेरी चिंता जो है उसने बंद कर दिया था, यहाँ पे अब वरी अबाउट मी ऐसे बता रहे हैं वो, ठीक है। और यहाँ पे मीट की बात हो रही है कि मीट खाने की बात हो रही है, ठीक है। तो ये केवल सिंपल सा पैसेज है, अगर आप इसको पढ़ते हैं तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। इसके पहले प्रश्न से हम अगर हम बात करेंगे तो आपको और भी ज्यादा समझ में आएगा। तो पहला प्रश्न देखिए, और आपका नया पैटर्न जो है उसी के हिसाब से न्यू पैटर्न, ठीक है। न्यू पैटर्न में जो आपके ट्वेंटी एम सी क्यू आएंगे हर सब्जेक्ट में, जो आपको पास कराने के लिए बहुत है। ये बात समझ में आ गई आपको? तो बस आपको टेंशन नहीं लेना, बस पढ़ते रहना और ढंग से पढ़ना है। तो यहाँ पर जो है, और हमारा मकसद केवल आपको पास कराना नहीं, हम मेरिट की वीडियो बना रहे हैं और मेरिट की हमेशा बनाते रहते हैं, तो मेरिट ही आपको जाना है, आपके 90 प्लस ऊपर ही नंबर आने चाहिए, इतने अच्छे तरीके से आपको पढ़ना है। पहला जो क्वेश्चन है, who is the narrator in the above passage. अगर इसमें बात करी जाए तो ये किसका है, taken from autobiography of M K Gandhi. Mahatma Karamchand Gandhi का ऑटोबायोग्राफी है, इसका मतलब इसमें जो भी चीजें लिखी गई हैं महात्मा गांधी ने लिखी है, उसका नरेटर कौन है, यानी कि जो यहाँ पर इस पैसेज को पढ़ रहा है या बता रहा है इस पैसेज को, तो वो कौन है, गांधी जी। तो ए ऑप्शन जो हमारा करेक्ट हो जाएगा। इसके नरेटर जो है, यानी कि इस गद्यांश के कथावाचक, नरेटर मतलब जो है कथा सुनाता है जो, तो कथावाचक कौन है, वो गांधी जी हैं। इसके बाद आइए नेक्स्ट पार्ट पे, सेकंड जो है गांधी जी। अब ये Gandhi ji was interested in vegetarianism only, had objection to meat eating only, A और बोथ ए एंड बी। आपको दोनों बताना है। तो वो देखो उनको तो इंटरेस्टेड, वो तो वेजिटेरियन के लिए इंटरेस्टेड तो थे, अगर आपने पैराग्राफ पढ़ लिया तो आपको समझ में आ जाएगा, और उनको ऑब्जेक्शन भी थी मीट ईटिंग से, तो बी भी ऑप्शन आपका सही है, यानी कि ए और बी दोनों सही है, तो डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, ठीक है। तो ए और बी बोथ जो है ये सही है। इसके बाद आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, the word sternly here means, sternly का मतलब आपको बताना है यहाँ पर क्या मतलब है इसका। तो इसका मतलब जो है वो होता है स्ट्रिक्टली, ठीक है। स्ट्रिक्टली मतलब क्या होता है तो आपको अच्छी तरह से पता है, मतलब सख्ती से, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ चार से आठ, choose the correct option to answer the question, answer the following. तो यहाँ पे जो आपको ऑप्शंस दिए गए हैं इसी ऑप्शंस में से चूज करना है। बहुत ईजी पैटर्न है और इस ऐसा पैटर्न रहा तो बच्चे को बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। चौथा जो प्रश्न है, she has a dash to the party, तो शी हैज लगा हुआ है, तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, हैज की बात हो रही है, तो हैज के साथ क्या आ जाएगा, शी हैज गोन या फिर गोइंग, कौन सा आएगा आप सोच सकते हो अच्छे तरीके से। तो she has gone to the party, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारा क्या आंसर हो जाएगा, शी हैज गोन, तो सी ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। पांचवें क्वेश्चन की बात करें तो पांचवें प्रश्न में देखिए, dash apple a day keeps dash doctor away. ये बहुत ही सिंपल सा और बहुत पुराना मुहावरा है जिसमें द कह सकते हैं an an apple a day keeps the doctor away, an और द आएगा, तो यहाँ पे हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, बी, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा एन और यहाँ पे आ जाएगा द। तो एन एप्पल ए डे यानी कि एक सेब हर दिन अगर खाते हैं तो हमें डॉक्टर, डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि सेब में बहुत सारे गुणकारी तत्व होते हैं। इसके बाद हम सिक्स्थ क्वेश्चन की बात करें, a person who loves his country can not be, तो एक आदमी, एक व्यक्ति जो अपने देश से प्यार करता है वो क्या नहीं हो सकता? तो यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, वो एक टेरेटर नहीं हो सकता, यानी कि अगर गद्दार नहीं हो सकता, ठीक है ना। अगर वो लव करता है तो क्या नहीं होगा, वो गद्दार नहीं होगा, ठीक है ना। इसके बाद आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और आपको पेट्रोइट मतलब पता ही होगा, देशभक्त, ठीक है, ये देशभक्त होता है। ट्रस्टी जो है आपका भरोसेमंद हो गया, और लॉयल जो है आपका, अ, निष्ठावान बोल सकते हैं, ठीक है। तो हमें पूछा क्या है, कैन नॉट बी, तो ये तीनों तो हो सकता है, लेकिन क्या नहीं हो सकता है, टेरेटर नहीं हो सकता, इसको हम बोलते हैं जो है गद्दार। इसके बाद आते हैं सातवें क्वेश्चन पे। तो यहाँ पे जो सातवां क्वेश्चन है, arrange the word cluster to make meaningful sentence. यहाँ क्लस्टर दिया गया जंबल वर्ड्स जिसको आगे पीछे कर दिया जाता है, और इसका मीनिंगफुल सेंटेंस बनाने के लिए आपको वापस से इन वर्ड्स को रीअरेंज करना पड़ता है। तो जब आप ये पढ़ेंगे rose red the in garden my beautiful are, तो जब इनको आप बिल्कुल सीक्वेंस में लगाएंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा the red roses in my garden are beautiful. इसके ऊपर वाला भी ऑप्शन आपको थोड़ा सा सही लग रहा होगा, in my garden red roses are the beautiful. तो यहाँ पे देखो आर द ब्यूटीफुल है ना, ये द है ना, बहुत ही सिंपलेस्ट वर्ड के साथ में घूमता नहीं है, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये जो है सिंपलेस्ट वर्ड के साथ द नहीं लगता। दूसरा यहाँ पे कॉमा की जरूरत नहीं है क्योंकि हमारा जम्बलिंग है, तो यहाँ पे हमारा डी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा कि मेरे बगीचे के लाल गुलाब जो है बहुत खूबसूरत है। अगले बात, अगले पार्ट की बात करते हैं, which word is correctly spelled. तो यहाँ पूछा क्या गया कि जो यहाँ पर वर्ड्स दिए गए हैं इसमें कौन सा वर्ड जो है वो करेक्टली स्पेल्ड है, यानी कि सही वर्ड कौन सा है। तो यहाँ पे एक ही वर्ड जो है सही है, डिवीजन। डिवीजन का क्या मतलब होता है, विभाजन, ठीक है। अटेंडेंस जो है इसकी स्पेलिंग गलत है, ठीक है। डेफिनेशन ये भी स्पेलिंग गलत है, एक्सरसाइज ये भी स्पेलिंग गलत है, ठीक है। तो आपको जो है इसमें करेक्टली स्पेल्ड बताना है, which word is correctly spelled. मुझे तो विश्वास है कि आप लोग जो है इसके मिस्टेक्स ढूंढ सकते हैं। डेफिनेशन में एन आई आता है, आप सभी को पता है, ए गलत दिया गया है। एक्सरसाइज की स्पेलिंग जो है वो E X E R C I S E होती है, और यहाँ पर जो है अटेंडेंस में D A N C E होता है, तो यहाँ पे भी मिस्टेक है। तो इस तरह से आप देखेंगे division is the right option, ठीक है। किसकी स्पेलिंग सही है यही पूछा गया है। अगले क्वेश्चन 9 से 10 की बात करते हैं, तो यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, they turn the page which are yellow and crinkly. तो उन्होंने जो है पेज को पलटा, जो क्या थे, तो उन्होंने पन्नों को पलटा जो पीले और टेढ़े मेढ़े थे। याद आ चुका होगा आपको कहाँ से ये आ रहा है। तो यहाँ पे जो नौवां प्रश्न है इसमें क्या पूछा गया, अगर आप ये पैराग्राफ पढ़ लेते हैं तो आपको आंसर जो है मैं बताने वाला हूँ वो समझ में आसानी से आ जाएगा, ठीक है। तो पैराग्राफ आराम से एक बार पढ़ लेना, और उसके बाद देखिए मैं पहला प्रश्न जो इससे लिया गया है, नौवां क्वेश्चन, who turn the pages. तो यहाँ पूछा गया है पन्ने किसने पलटे, तो पन्ने जो है किसने पलटे थे, तो मार्गी ने भी और टॉमी ने भी, दोनों ने मिलकर पट-, पलटे थे। तो यहाँ पे क्योंकि दे आया हुआ है, आप समझ रहे हो, they, they turn the pages, तो दे मतलब एक तो होगा नहीं, तो दे मतलब दोनों ही है। तो यहाँ पर both A and B is the right answer, C option जो है हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं, टॉमीज गेस वाज that, यानी कि टॉमी का अनुमान था। तो टॉमी का क्या अनुमान था, तो यहाँ पे अगर आप ये ऑप्शंस देखते हैं या पैराग्राफ आपने पढ़ा है, तो टॉमी का अनुमान ये था कि Margie would possess the book. तो यहाँ पे जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यानी कि जो है बोल रहा है कि टॉमी का अनुमान ये था कि मार्गी के पास जो है बुक होगी, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 11 से 13 तक। अब यहाँ पे 11 नंबर जो क्वेश्चन पूछा गया, what did Kezia make for her father. तो इसने पूछा है कि केजिया ने अपने पिता के लिए क्या बनाया था, ठीक है, यानी कि अपने पिता के लिए उसने क्या बनाया था, मेक क्या किया था। तो आप सभी को पता है एक पिन क्वेश्चन, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आंसर हमारा, एक पिन क्वेश्चन बनाया था। इसके बाद जो नेक्स्ट है बारहवां question, when was Einstein born. तो आइंस्टीन कब बॉर्न हुए थे, तो हमारा जो आंसर हो जाएगा फोर्टीन मार्च 79। पैरा ये आपका तो बुक से है तो इसमें तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं, सभी को याद भी होना चाहिए। नेक्स्ट जो थर्टीन पार्ट है, थर्टीन का देखिए, everything suddenly looked black says Evelyn why. तो एवलिन कहते हैं सब कुछ अचानक काला लग रहा था, क्यों? तो क्या आंसर हो जाएगा इसका? तो इसका आंसर जो है हमारा हो जाएगा ए एंड सी। अब because she was profoundly deaf, क्योंकि वह जो है गहराई से बहरी थी, और साथ ही साथ जो है because she would be sent to a school for deaf, और जो है क्योंकि उसे जो है बहरे के लिए बहरे वाले स्कूल में जो है भेजा जाएगा, ठीक है। तो वो उसके सामने सब कुछ एक अचानक से क्या हो गया, ब्लैक हो गया। तो बोथ ए एंड सी जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और फोर्टीन। यहाँ पे एक्सट्रैक्ट दिया गया है, यहाँ पर रोड वाला डाइवर्जिंग वाला याद है आपको चैप्टर अच्छे तरीके से। यहाँ पे जो है फोर्टीन नंबर जो क्वेश्चन है उसको देखिए क्या पूछा गया है यहाँ पे फोर्टीन में, what does yellow wood mean. यहाँ पर जो है सीधा सीधा पीली लकड़ी का अर्थ क्या है, तो पीली लकड़ी का अर्थ जो है वो क्या हो जाएगा, a forest with yellow leaves in autumn season, यानी कि शरद ऋतु के मौसम में, सर्दियों के मौसम में पीले पत्ते वाले एक जंगल, ठीक है, ये है यहाँ पर येलो वुड्स, ठीक है। तो बी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, the poet stood there for a long time because, तो यहाँ पे पूछ रहा है, यहाँ पे बोल रहा है कभी लंबे समय तक वहाँ खड़ा था क्योंकि, रीजन क्या था, क्योंकि तो he was trying to make a decision, तो वो जो है वो क्योंकि उसे जो है निर्णय लेने की वो कोशिश कर रहा था। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है पंद्रह नंबर का करेक्ट हो जाएगा। सोलह और बीस तक हम पहुँचते हैं अब। तो यहाँ पर देखिए सोलह में क्या है आपको, understanding of movements, choose the correct option, answer the following question. Sixteen number question देखिए, sitting in storm at his friend's house Prashant was worried about. यहाँ पे सीधा सीधा बोल रहा है कि अपने दोस्त के घर प्रशांत जो है बैठ करके क्यों चिंतित था, या अपने दोस्त के पास बैठा हुआ प्रशांत क्यों चिंतित था, किसके लिए चिंतित था, तो उसको अच्छी तरह से पता है कि उसका जो परिवार था ना उसकी सुरक्षा के लिए, तो हिज फैमिलीज सेफ्टी के लिए। तो बी ऑप्शन जो है सिक्सटीन का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the family members decided to sell Toto because, तो जो है परिवार के सदस्यों ने टोटो को बेचने का फैसला क्यों किया, तो यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा, आप सभी को अच्छी तरह से पता है टोटो कितना अच्छा बंदर था, कितना प्यारा बंदर था, सब कुछ नुकसान कर देता था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, they couldn't afford the loss, यानी कि जो फैमिली मेंबर्स थे ना उनका इतना नुकसान करता था कि वो बेचारे जो उसको अफोर्ड ही नहीं कर सकते थे, जो भी मतलब हानि हो रही थी ना वो जो हर चीज तोड़ देता था, हर चीज बर्बाद कर देता था। तो यहाँ पे आ जाएगा they couldn't afford the loss, वो जो है हानि बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे, इसलिए जो है उन्होंने डिसाइड किया टोटो को बेच देते हैं। क्लियर हुआ। आगे आते हैं अट्ठारह नंबर क्वेश्चन पे। अठारह नंबर क्वेश्चन जो है, Iswaran was an asset to Mahendra as he was, तो जो है ईश्वरन जो है महेंद्र के लिए एक संपत्ति था, क्यों था, व्हाट इज द रीजन, है ना, क्यों था, तो he was, Iswaran was an asset to Mahendra as he was, तो वो क्यों था ऐसा, क्योंकि वो जो है एक वंडरफुल कुक था, एंटरटेनिंग था, हार्ड वर्किंग था, ये तीनों चीजें उसमें खासियत थी, ठीक है, वो मेहनती भी था, अद्भुत था और मनोरंजक मनोरंजक भी था। तो ऑल ऑफ द अबव यानी कि डी ऑप्शन जो है एटीन नंबर का करेक्ट हो जाएगा। उन्नीसवें क्वेश्चन की बात करते हैं, the currency of the kingdom of fools was, सभी को पता है दूदू, ठीक है ना, तो वहाँ की जो करेंसी थी, वहाँ का जो पैसा चलता था किंगडम ऑफ फूल्स में, वो हर चीज वहाँ पे दूदू, एक ही दूदू की मिल जाती थी, तो ए ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। बीसवां एमसीक्यू, उसके बाद बड़े प्रश्न देखेंगे। तो बीसवां एमसीक्यू है, the happy prince was gilded with thin leaves of, तो वो जो है मूर्खों के राजा की मुद्रा तो हमने बात कर ली। अब हमारे से क्या पूछ रहा है कि जो खुश राजकुमार था, क्योंकि हैप्पी प्रिंस की बात हो रही है, तो खुश राजकुमार जो पतली पत्तियों के साथ जो गिल्ट किया करता था वो कौन सा था, तो वो था हमारा फाइन गोल्ड, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो 20 एमसीक्यू हमने सही तरीके से कर लिया, समझ लिया होगा आपने। इसी तरह से आपको पेपर अपना देखने को मिलेगा। प्री बोर्ड वगैरह जो भी आपके होते हैं उनके लिए बिल्कुल तैयार रहे, आपके मेन एग्जाम होते हैं उसके लिए बहुत अच्छे तरीके से इस तरह से प्रिपेयर करना है। मैंने बहुत सारे पेपर्स आपके लिए अपलोड किए हैं, उनको जरूर देखिएगा। सेक्शन बी में आ चुके हैं जिसमें पचास नंबर आपको मिलेंगे, ठीक है। सत्तर में से बीस तो आपने ऊपर ले लिया, पचास नंबर यहाँ से लेने होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, यहाँ से भी दिला देंगे, कोई इशू नहीं है, आराम से समझेंगे पेपर तो सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ पे when we are young we learn that tiger and snakes are sharks are dangerous animal. जब हम छोटे होते हैं तो हमें पता चलता है कि जो बाघ और शार्क हैं वो खतरनाक जानवर हैं। इस तरह का ये पैसेज है, पैराग्राफ है, थोड़ा सा पैराग्राफ जो इक्कीस नंबर का वो बड़ा मिलेगा आपको इसी तरह का, तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि इस तरह का पैसेज आपको देखने को मिलेगा, लेकिन घबराना नहीं है, पैराग्राफ देख के डरना नहीं है, कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपको मैं बताता हूँ, सिंपली बताया क्या गया है कि जानवरों की एक्टिविटी बताई गई है, ठीक है। जानवरों में जो सबसे ज़्यादा है ना, इसमें आपको जो पैराग्राफ में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ बताई गई है वो मॉस्किटोज के बारे में, जो मच्छर होते हैं ना उसके बारे में ज़्यादा ज्ञान यहाँ पे दिया गया है। जैसे हम आंसर सॉल्व करेंगे ना आपको सब कुछ समझ में आने वाला है। तो चलिए मैं इसके आंसर्स बताता हूँ तो आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में समझ में आ जाएगी, ठीक है। मॉस्किटो के बारे में सबसे ज़्यादा पूछा जाएगा। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए, फिर आपको और ज्यादा समझ में आने वाला है। देखिए इसमें पहला जो ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे सब कुछ आपके सामने इसलिए रख रहा हूँ कि आपके पास में ये पेपर होना चाहिए, अगर नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है बोर्ड की वेबसाइट की, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने बताया कि अगर आप इसका आंसर चाहते हैं तो आंसर के लिए आप हमारे जो है व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, उसका पीडीएफ आप वहां से भी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है, Why are female mosquitoes deadlier than male mosquitoes? तो यहाँ पे सीधा सीधा बोल रहा है कि मादा मच्छर जो है नर मच्छरों की तुलना में घातक क्यों होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसका आंसर हम बता सकते हैं, the female mosquitoes deadlier than male mosquitoes because, तो जो है मादा मच्छर नर मच्छर की तुलना में, नर मच्छर की तुलना में जो है डेडलीस्ट होते हैं, क्योंकि male mosquitoes eat plant nectar, जो नर मच्छर होते हैं ना वो पौधों का जो है ये पौधे के अवशेष या उसके वो खाते हैं। ऑन द अदर हैंड, और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो female mosquitoes feed on animal blood, तो जो है फीमेल मॉस्किटो यानी कि मादा मच्छरों को जो जानवरों का खून जो है वो चूसती हैं, है ना। तो आप जानते ही हो, आपने तो बहुत सारे वो भी देखे हैं, क्या नाम है, मीम्स देखे हैं, शॉर्ट्स देखे होंगे <laughs> कि महिलाओं को खून ही पसंद है, तो वो बात मैं मजाक की कर रहा हूँ, इसमें कोई भी वो ऐसा बुरा मानने वाली बात नहीं है। फीमेल, फिर यहाँ लिखा है female mosquitoes feed on animal blood, यानी कि मादा मच्छर जो है खून, जानवरों का खून चूसती है। अब देखिए यहाँ पर when a female mosquito bites a human being, अगर किसी इंसान को जो एक फीमेल मादा मच्छर काटती है, it transmit a small amount of saliva into the blood, और जो है जब काटेगी तो उसकी सलाइवा यानी कि उसकी लार जो है उसके ब्लड में चला जाता है, और this saliva may contain a deadly disease, और जो ये लार है ना इसके अंदर क्या हो सकता है, खतरनाक क्या हो सकते हैं, बीमारी हो सकती है, ठीक है। इस लार में जानलेवा जो है बीमारी हो सकती है। ये चीज पूरा का पूरा आपको पैराग्राफ में बिल्कुल सेम टू सेम मिलेगा, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा हूं कि जो चीज पूछा जाता है ना उसको ही लिखना है, अपने को ज्यादा बकवास भाषणबाजी कुछ भी नहीं करनी है एग्जाम में। अगर आप एक टॉपर की तरह लिखना चाहते हैं, यहाँ पे जो सोल्यूशंस देख रहे हैं आप, एक टॉपर कैसे लिखता है, एक एग्जाम में टॉप कैसे करता है, क्या ऐसा लिखता है यार, इसमें क्या खासियत है। आपके जैसे ही बच्चा आपके साथ ही बैठता है, आपके क्लास में पढ़ता है, आपके साथ पूरे साल पढ़ता है, आपकी दोस्ती भी है, यारी भी है, फ्री टॉप कर जाता है, तो रीजन क्या है? तो रीजन कुछ भी नहीं है, वो केवल आंसर को तरीके से लिखता है। तो आंसर यहाँ पे जो दिए जा रहे हैं वो तरीके से दिए गए हैं, इस तरीके से ही लिखना है आपको हमेशा, चाहे कैसा भी क्वेश्चन है, तरीका ढूंढिए, तरीका बिल्कुल सिंपल होना चाहिए, जितना पूछ रहा है उससे बकवास नहीं लिखना है, एक्स्ट्रा नहीं लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
इसमें बी पार्ट में पूछा गया how are mosquitoes a threat for human beings. तो जो है यहाँ पे पूछा गया मच्छर किस प्रकार मनुष्य के लिए खतरा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हम बता सकते हैं mosquito can bite many people in course of its life, यानी कि हम कह सकते हैं कि जो मच्छर होते हैं वो अपने जीवन काल में कई लोगों को काट सकता है, ये तो पता ही आपको। It can carry disease from one person to another very easily, और जो है ये एक आदमी से दूसरे आदमी तक जो है बीमारियों को आसानी से कैरी कर सकता है, बीमारियां पहुंचा सकता है। Two of the most deadly diseases carried by mosquitoes, और जो जो दो खतरनाक बीमारियां हैं जो मॉस्किटो के द्वारा फैलती है उसमें सबसे पहला नाम जो है मलेरिया है और दूसरा जो है येलो फीवर है। मोर देन 700 मिलियन, देखो सात सौ मतलब 700 की बात हो रहा है, 700 million people became sick from these diseases every year. Every year की बात हो रही है, 700 मिलियन लोग जो है ये मलेरिया और येलो फीवर की वजह से जो है बीमार होते हैं। सारा आंसर बिल्कुल आपको पैराग्राफ में मिलेगा जो मैंने अभी आपको पैराग्राफ दिखाया था। तो यहाँ पे सारे आंसर्स आप पैराग्राफ से इसी तरह से लिखेंगे, सोच समझ के लिखेंगे। At least 2 million of these people, इसी 700 मिलियन में से 2 मिलियन जो है वो तो इसी डिजीज से बेचारे मर भी जाते हैं, ठीक है ना। ये आंकड़े कहते हैं, पैराग्राफ कहता है। अगले सी सेक्शन की बात करें तो सी सेक्शन में आपसे पूछा क्या गया है, what can we do to get rid of mosquito bites, यानी कि हम सीधे सीधे कह सकते हैं कि मच्छर, मच्छरों को मतलब हम कैसे सुरक्षा पा सकते हैं, छुटकारा कैसे पाते हैं, मच्छरों के काटने से हम कैसे जो है छुटकारा पा सकते हैं, गेट गेट रिड है ना। तो हम कैसे छुटकारा पा, पा सकते हैं, तो mosquito nets can be placed over the beds. तो हम सभी को पता है कि जो बेड के ऊपर मच्छरदानी लगाई जा सकती है, ठीक है, यह सारा पैराग्राफ में लिखा हुआ है। और mosquitoes have many natural enemies, और जो है मच्छर है ना, इनको इनके कई प्राकृतिक दुश्मन होते हैं, लाइक बैट्स होते हैं, बर्ड्स होते हैं, ड्रैगन फ्लाइज होती हैं और सर्टेन काइंड्स ऑफ फिश भी होती हैं जो मच्छरों के लिए खतरनाक होती हैं। मच्छरों से मच्छरों को ना मतलब उनसे भय भय लगता है, डर लगता है। Bringing more of these animals into places where mosquito live might cut, और इस तरह के जानवर जिनसे उनको डर लगता है, इन तरह के जानवर अगर हम उस जगह पे ले जाए, bringing more of these animals into the places जहां पर जो है मॉस्किटो बहुत ज्यादा रहते हैं या बहुत ज्यादा पनपते हैं, वो क्या करेंगे, might cut down the amount, यानी कि वहां पर जो इतना उनका जनसंख्या में वृद्धि और जो है उनका बढ़ना जो है उसको रोका जा सकता है उस एरिया में। और mosquito can also be killed, और मॉस्किटो को हम और अच्छे तरीके से जानते हैं किससे मारते हैं, जो हम सब लोग यूज करते हैं, पॉइजन्स और स्प्रेज, जो कि पॉइजन्स जो हमारा वो कॉइल आती है, स्प्रे हिट वगैरह आता है, ये सब चीज़ें हैं, और ऑल आउट भी नाम से बहुत सारी चीज़ें आती है, गुड नाइट नाम से आती है, ठीक है ना, तो उससे भी हम मार सकते हैं। सारा पैराग्राफ में लिखा हुआ है, अगर आप समझते हैं तो आप आसानी से लिख सकते हैं। डी पार्ट में which word in the passage means to transfer और पास ऑन। पास ऑन मतलब भी आगे पहुंचाना, ट्रांसफर भी आगे पहुंचाना, यानी कि ट्रांसमिट करना भी आगे पहुंचाना, कैरीज मतलब भी आगे पहुंचाना। तो सारे के ये दोनों पैसेज से ही वर्ड आपको मिलेंगे, ठीक है, दोनों ट्रांसमिट भी मिलेगा, कैरीज भी मिलेगा। तो इसमें से कोई भी एक ही लिखना है आपको, एक नंबर मिल जाएगा। आते हैं नेक्स्ट बाईसवें नंबर क्वेश्चन पे। बाईसवें नंबर में write an application to the district magistrate को आपको लिख देना है, शोइंग करना है concern for the safety of the children in the school buses and vans. जो स्कूल बस है, वैन्स है, उसमें जो बच्चे जाते हैं उनके बिहाफ पे आपको क्या लग रहा है कि आप जो है उनके प्रति जो है अपनी चिंता व्यक्त करना चाहते हैं, तो आप जो है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो होता है आपका, जिसको हम जिला अधिकारी के नाम से जानते हैं, उसको जो है एक पत्र लिखना है। जब हम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यानी कि ऑफिशियल लेटर लिखते हैं ना, ध्यान रखना एक बात बता रहा हूँ, उसको ध्यान से सुनना। जब हम ऑफिशियल लेटर लिखते हैं तो हमारे को अपना एक एड्रेस जरूर डालना होता है डेट के साथ में, ठीक है। तो आप जैसे भी, जैसे ऐसा आएगा जिसमें कुछ एड्रेस ही नहीं है, मजिस्ट्रेट आ जाए, नगर पालिका आ जाए, और भी कुछ मतलब ऑफिशियल होना चाहिए, पर्सनल नहीं, अपने माता पिता भाई बहन वो सब नहीं होना चाहिए ना। तो उसमें देखो उसमें भी है, उसमें क्या है वो बताऊंगा नीचे दूसरे क्वेश्चन में। तो जो आपके पर्सनल लेटर नहीं है, जो गवर्नमेंट संस्था है या कोई भी दूसरी संस्था है, टाइम्स ऑफ इंडिया है, न्यूज़पेपर, वो सारी आपके घर की तो है नहीं, तो उनको जब लिखते हो तो सबसे पहले ऊपर जो है ना, आप सबसे बेस्ट रहेगा कि आप अपना एड्रेस डाल दो। क्या डाल दो? आप अपना एड्रेस डाल दो, ठीक है। आपको अगर नहीं दिया क्वेश्चन में तो आप अपना एड्रेस, आपका मतलब जो भी घर का एड्रेस है, आप चाहें आनंद विहार रहते हो, लखनऊ रहते हो या बरेली रहते हो, मुरादाबाद रहते हो, कुछ भी सी टू टाई करके आप अपनी मर्जी से कोई बिल्डिंग का नाम लिख दो, ठीक है। और उसके बाद डेट लिख दो, डेट उस दिन का लिख दो जिस दिन आपका एग्जाम हो रहा है, कोई इशू नहीं है। क्लियर हुआ? क्योंकि ये इसमें नहीं लिखा होता। आपको जिसको लेटर लिखना हो ना वो चीज़ ध्यान रखनी है। जैसे आपने अपना एड्रेस लिखा उसके बाद शुरू कर दोगे कि आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को लिखना है तो टू द डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, ठीक है। अब यहाँ पे भी नहीं बोला है कि write an application district magistrate, किस डिस्ट्रिक्ट की बात कर रहा है नहीं लिखा है, तो मेरी मर्जी मैं बरेली डाल दिया, आप चाहो तो लखनऊ डाल दो, आप चाहो तो बनारस डाल दो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है, ध्यान रखना आप। अगर यहाँ पे बरेली यूज करते हो तो ऊपर बरेली यूज कर लेना, ठीक है। और नीचे अगर आप बनारस यूज करते हो तो ऊपर भी बनारस, क्योंकि आप बनारस में रहते हो तो बनारस के बारे में लिखोगे ना, ऐसा थोड़ी है बरेली में रहते हो तो बनारस के बारे में और दिल्ली में रहते हो तो कोलकाता के बारे में लिखोगे, तो वहाँ पे ऐसा नहीं होता। ये चीज़ कॉमन सी मतलब थिंकिंग है, ठीक है। तो यहाँ पे to the district magistrate Bareilly इतना लिख करके उसके बाद देखो डेट यहाँ पे जरूर मेंशन करना, जहाँ पे जो चीज़ लिखी गई है ये चीज़ एक टॉपर लिखते हैं ना, उस तरह से बता रहा हूँ। सब्जेक्ट जो है आपको सब्जेक्ट जरूर मेंशन करना, जैसे आप जिसको लिख रहे हैं उसका नाम पता दे दिया आपने, तो सब्जेक्ट किस लिए आप लिख रहे हैं यहाँ पर जो है देखते हैं क्या कि showing your concern for the safety of children, यानी कि जो बच्चों की सेफ्टी में कमी है, तो lack of safety of students in school buses and vans. इसके बाद डियर सर मैडम, आप जिसको भी लिखना चाहते हैं आप एक नाम यूज कर सकते हैं, दोनों नाम यूज कर सकते हैं, और बहुत ही सिंपल अक्षरों में बिल्कुल सिंपल सावधानी से आप लिख सकते हैं। I would like to draw the kind attention of the concern authorities towards the matter of safety of school student in the school buses. तो यहाँ पे सीधा सीधा क्या बोल रहा है कि जो है मैं यहाँ पे सीधा जो मैं स्कूल बसों में स्कूली छात्रों की सुरक्षा के मामले की आ, मामले में संबंधित अधिकारियों का जो है क्या है ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं, ठीक है, या चाहती हूं, ठीक है। इसके बाद आगे जो है nowadays most of the school students travel to school, और आजकल के दिनों में जो है जो बहुत सारे बच्चे जो है वो ट्रैवल करते हैं स्कूल, जो मतलब स्कूल जाते हैं और स्कूल से घर आते हैं, वो किससे आते हैं, वो स्कूल बसेस का ही और वैन्स का ही उपयोग करते हैं, ये चीज लिखी गई है। So it is the duty of the school as well as, और ये इसलिए जो है ये स्कूल वालों का कर्तव्य, साथ साथ में जो भी रिस्पेक्टिव अथॉरिटीज हैं, जो भी संस्थाएं जो हैं इनका ध्यान रखती हैं, उनका भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो बच्चों की सेफ्टी का ध्यान रखें, ये चीज लिखी गई है। और we are coming across news that many school buses are meeting with accidents और ड्राइवर्स और and conductors not behaving properly with students specially girls. तो हम जो है हमारे सामने हमेशा जो है एक न्यूज़ आती रहती है, कई बार न्यूज़ आती रहती है कि स्कूल बसेस जो है उनका एक्सीडेंट्स होता रहता है, साथ ही साथ जो ड्राइवर्स हैं कंडक्टर्स हैं वो जो है प्रॉपरली बिहेव नहीं करते हैं, और वो भी जब जब वो लड़कियों का मामला हो, ठीक है। Drivers and conductors who are employed, और जो ड्राइवर या कंडक्टर हैं जिनको हम नौकरी देते हैं, शुड बी एक्सपीरियंस, उनके पास में एक्सपीरियंस होना चाहिए, और should not have any criminal record, और उनका जो है कोई भी आपराधिक जो है रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए। Drivers driving the school buses, जो ड्राइवर स्कूल बसों को चलाते हैं, वैन को चलाते हैं, शुड हैव लाइसेंस, उनके पास लाइसेंस भी होना चाहिए। I hope my application would awake the concern authority from their slumber. तो यहाँ पे जो है मुझे उम्मीद है कि यह मेरा आवेदन संबंधित अधिकारियों को जो है उनकी नींद से जगाएगा, ठीक है। ये चीज़ आपने लिखी है। थैंकिंग you करके आप अपना नाम, क्योंकि नाम इसमें कुछ दिया नहीं है तो आपको देखो आप तो क्वेश्चन पेपर पढ़ ही रहे हो, तो इसमें कहीं भी नाम मेंशन नहीं कि किसको लिखना है, किस मतलब किस कौन सा आदमी है जो एप्लीकेशन लिख रहा है, तो आप अपना नाम लिख सकते हैं, अपना खुद का नाम लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट जो बी पार्ट है इसमें अब ये देखो ये पर्सनल लेटर है। Write an letter to the friend inviting to join you in excursion to a place, आप कहीं भ्रमण करना चाहते हैं, place of historical important importance in the next holidays, ठीक है। तो आपको हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस के लिए जो है एक प्लेस भ्रमण करना चाहते हैं तो उसके लिए आप अपने जो है फ्रेंड को इनवाइट करेंगे, बस उसके लिए एक लेटर लिख देना है, यानी कि अब हो गया आपका पर्सनल फ्रेंड, आपका पर्सनल, ठीक है। तो फ्रेंड जब पर्सनल हो गया तो केवल आपको अपना एड्रेस लिख देना है, केवल अपना एड्रेस लिख देना है और डेट जरूर मेंशन करना है, बस हो गया काम खत्म, समझ में आ गया। अब कोई अथॉरिटी फथॉरिटी नगर निगम न्यूज़पेपर वाला का नाम कुछ भी नहीं लिखना होता इसमें, ठीक है, क्लियर हुआ। तो यहाँ पे कुछ तो दिया नहीं है, तो आप मेरी मर्जी से, मैंने अपनी मर्जी से अपना एड्रेस लिख दिया, आप चाहो तो अपनी मर्जी से अपना एड्रेस लिख सकते हो। डियर सिमरन, ठीक है, आप अपने दोस्त का नाम लिखिए, कोई इशू नहीं है। Hope this letter finds you in fine condition, मुझे आशा है कि जो है ये पत्र जो है आपको अच्छे स्वास्थ्य मिला होगा। I am writing to invite you to join to a trip to Jaipur with my family. मैंने ये पत्र तुम्हारे को जो है एक ट्रिप जो है हमारे साथ एक ट्रिप करने के लिए, हमारी फैमिली के साथ में जो है आने के लिए लिखा है। My parents have planned a trip to Jaipur in the coming holidays, और मेरे जो है परिवार ने जो है आने वाले छुट्टियों में एक जो है हॉलीडे प्लान किया है, कहाँ के लिए, जयपुर के लिए, ठीक है। I am so much excited about it, और मुझे जो है इसके लिए बहुत मैं जो है उत्साहित हूँ। We shall fly to the pink city at on April 10 2023। हम जो हैं सभी के सभी जो है पिंक सिटी यानी कि जो है गुलाबी नगर, जिसको जयपुर के नाम से जाना जाता है, जीके में क्वेश्चन भी आता है, उसके लिए जो है 10 अप्रैल 2023 को उड़ान भरेंगे। We shall go to the Jaipur by plane, और यहाँ पे सीधा सीधा बोल दिया है, तो हम फ्लाई भी लिख रखा है ना, फ्लाई लिख रखा है तो हम उड़ेंगे ही और हम जाएंगे, जब अब फ्लाई कर रहे हैं तो जयपुर प्लेन से ही जाएंगे, बस एक लाइन एक्स्ट्रा ऐड कर रहे हैं, नहीं करेंगे तो भी चलेगा। और it is wonderful city with so many attraction such as Amer fort, वहाँ पे आमेर फोर्ट है, नाहरगढ़ फोर्ट है, नाहरगढ़ किला है, आमेर किला है, सिटी पैलेस है, ठीक है, होटल भी है और जगह भी है, और जल महल तो है ही, आप जानते हो जल के बीच में, हवा महल है जिसमें केवल खिड़कियाँ खिड़कियाँ हैं, और गलताजी टेम्पल भी है, जैसे हर जगह पे अपना टेम्पल होता है वहाँ पे गलताजी टेम्पल है, ठीक है। सिसोदिया रानी गार्डन है, बहुत अच्छा और बहुत बड़ा गार्डन है, सेंट्रल पार्क है वहाँ का बहुत बड़ा है, जंतर मंतर है वो तो आप जानते ही हैं। तो इस तरह से बहुत सारी चीजें हैं जो यहाँ पर बोल रहा है कि we will see all them, ठीक है, इन सभी चीजों को जो है हम वहां पे देखेंगे, ठीक है। और यहाँ पे आ जाइए नीचे, Rajasthani cuisine is very palatable, जो राजस्थानी खाना जो है ना वो मतलब खाने योग्य है, ठीक है, बस इतना सिंपल से वर्ड में लिख देते हैं। और we shall test as many as many dishes as possible, और हम इतने खाने को चखेंगे जितना हमारे से हो सकेगा, ठीक है। We shall do lots of shopping, और हम बहुत सारी शॉपिंग भी करेंगे। To reach a few days in advance, मतलब कुछ ही दिन पहले जरूर आना। That's all for now, और इतना ही अभी के लिए। माई प्रणाम to aunty ji and uncle ji, और अपना जो है आज प्रणाम अपने आंटी और अंकल को भेज दिया अपने दोस्त के, ठीक है, जिसको लिखा है। और उसके बाद में your efficiently लिख करके जो भी आपका नाम लिखना है यूज करना है कर सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट की बात करते हैं।
यहाँ पर देखिए, यहाँ पे क्या है, आंसर एनी वन। ध्यान रखना कि जब भी इंस्ट्रक्शंस, जब भी आपका पैटर्न चेंज होता है ना, हमेशा इंस्ट्रक्शंस पढ़ें, हर क्वेश्चन का इंस्ट्रक्शन जरूर पढ़ें, ठीक है। मैं नहीं पढ़ रहा हूँ इसका मतलब ये नहीं कि आप भी ना पढ़ें, क्योंकि इंस्ट्रक्शन में केवल एक यहाँ पे लिखा होगा कि एक सॉल्व करना है, दो सॉल्व करना है, तीन सॉल्व करना है, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि पता चला है लिखा तो एक है, आपने कर दिए चार सॉल्व, जो लिखे हुए नीचे तीन चार दिए वो सारे सॉल्व कर दिए, तो आपके पास क्या बचा नहीं, टाइम नहीं बचा, आपने उसी के चक्कर में सारे क्वेश्चन नीचे वाले छोड़ दिए, क्योंकि इसको पूरा करने में आपका टाइम निकल गया। तो यहाँ पे जरूर पढ़ लेना कि एक सॉल्व करने को बोल रहा है, दो सॉल्व करने को बोल रहा है, ये जरूर पढ़ना है। तो यहाँ पर you love your mother very much, सभी अपने माँ बाप को प्यार करते हैं, ऑब्वियस सी बात है, आई आई मी टू। और इसके बाद में describe her in own words, ओह बहुत सिंपल सा है अपने माता के बारे में बताना। हिंट्स इसमें दिए गए हैं, इन हिंट्स को जरूर लेना है और जब भी एग्जाम में हिंट्स दे उसको छोड़ना नहीं है, भले ही उस हिंट्स को आगे पीछे आप ले सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप जो है एफ, जो यहाँ पे एफ एफेक्शनेट जो है बिहेवियर और कुकिंग स्किल, इनको आप ऊपर पहले ही स्टार्टिंग में भी यूज कर सकते हो, हार्ड वर्किंग को आप सबसे लास्ट में भी यूज कर सकते हो, और फ्यूचर वाला जो है वो भी आप स्टार्टिंग या कहीं भी, मतलब इन वर्ड्स को कहीं भी घुमा फिरा के आपको यूज करना ही करना है, ठीक है। आप चलते हैं, इसमें से एक आधा छोड़ दोगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता कि इनमें से चलो मान लो आपने उसका अपीयरेंस के बारे में नहीं लिखा लेकिन बाकी सब चीज़ों के बारे में लिख दिया, या फिर उसके बिहेवियर के बारे में नहीं लिखा बाकी सब लिख दिया, तो एक आधा चीज़ आप छोड़ सकते हो, लेकिन बाकी सारी चीज़ों को आपको डालना होगा। और मैं कहूँगा हमेशा सब कुछ डालिए, बहुत ईजी होता है। अब यहाँ पे देखिए, my mother is the most suitable, mother is the most suitable word that have learn so far. आपको अच्छी तरह से पता है क्या बोला जा रहा है, यानी कि लाइन कह रहा है कि माता इतना बेहतरीन शब्द है जो अभी तक हमने सीखा है, ठीक है। My mother is the most admirable person for me in my life, यानी कि सीधी सीधी बात है कि मेरी माता जो है मेरे लिए जो है सबसे प्रशंसनीय व्यक्ति हैं या व्यक्तित्व हैं। She is not only hard working but also very dedicated to her work, और जो है वो हार्ड वर्किंग तो है ही है, साथ ही साथ जो है वो अपने काम के प्रति क्या है, तो अपने काम के प्रति जो है वो बिल्कुल अच्छी तरह से समर्पित है, ठीक है, डेडिकेटेड है। सी, और इसके बाद में अर्ली इन द मॉर्निंग, और जो है सुबह सुबह she gets before the sunrises, और सूरज उगने से पहले तो वो उठ जाती है, and starts her daily activity, और जो रोजीना वो काम करती है उसको स्टार्ट कर देती है। My mother is very beautiful and kind hearted lady with affectionate. देखो ध्यान रखना कि सारे वर्ड्स हम यूज करते जा रहे हैं अपीयरेंस के बारे में, ठीक है, और इसके बाद में सब कुछ हम यूज करते जाएंगे बीच बीच में। तो kind hearted lady with affectionate behaviour who manages everything at our home, ठीक है। I have a special respect, I have a special respect for my mother as she is my first teacher who, who not only teaches the chapters from my book but also shows me the right path of life and future. जो है I have special respect, क्यों कि मेरे, उनको मतलब उनके प्रति मेरा विशेष सम्मान है, क्योंकि वो जो है मेरी वो पहली टीचर हैं, साथ ही साथ वो जो है वो केवल मेरे टीचिंग में ही मदद नहीं करती, बल्कि वो जो है मेरे जीवन में जो है सही रास्ता और जो है पूरा मेरे लाइफ और भविष्य के बारे में जो है सही रास्ता और पाथ बताती हैं। She cooks the foods for us, वो हमारे लिए खाना बनाती है। Take proper care of each member of the family, हर सदस्य का परिवार में अच्छे तरह से ध्यान रखती है। गोज फॉर शॉपिंग एटसेट्रा। और तो she remains busy all the time, और चाहे वो कितनी भी बिजी रहे, she spares time for me, और जो है मेरे लिए वो समय निकालती हैं, वो मेरे साथ खेलती हैं, help me to do my homework, और जो है मेरे गृह कार्य को करने में और गाइड करती हैं मेरी ऑल एक्टिविटीज़ में। My mother supports me in my every activity, और मेरी हर जो है गतिविधि में जो है वो सपोर्ट करती हैं। Her appearance means lots for me, और उनका जो है क्या कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं कि उनका अपीयरेंस का मतलब हम क्या बोल सकते हैं कि उनका दिखना जो है अपीयरेंस, ठीक है ना, उनका दिखना जो है मेरे लिए बहुत मायने रखता है। I love my mother and pray to God for her long life, और मैं अपने जो है उनके लंबी उम्र के लिए भगवान से जो है प्रार्थना करता हूँ, ठीक है, और मैं अपनी माँ से प्यार करता हूँ, ठीक है, ये चीज़ लिखा है। तो इस तरह से बहुत सिंपल सा लैंग्वेज मैंने यूज़ किया ताकि आप लोगों को समझ में आ पाए। तो इस तरह से आपको लिखना होता है। इसके बाद इसका बी पार्ट है, अगर आपको ए समझ में नहीं आता है तो आप बी भी कर सकते हो, ठीक है, और बी समझ में नहीं आता तो आपको अगर सी दिया है तो सी भी कर सकते हो, लेकिन सी तो दिया नहीं है। तो चलिए पहले देखिए यहाँ पर, यहाँ पे जो है फुटबॉल खेल रहा है एक बच्चा एलिफेंट के साथ में, यहाँ पे देखिए शेर के पास में जो है एक बंदर सा या फिर कुछ और जो है सो रहा है एनिमल, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ देखिए जो है बिल्ली के साथ में उसके बच्चे खेल रहे हैं, और यहाँ देखिए भालू के साथ में उसके बच्चे, और साथ साथ में एक लड़का जो है यहाँ पर मोगली टाइप में वो भी यहाँ पे खेल रहा है। तो आपको क्या दिख रहा है यहाँ पर कि एनिमल और ह्यूमन के बीच में प्यार। तो यहाँ पे क्या है, look at the picture above carefully, taking suggestions from the, from them. अब इन्हीं से सजेशन ले लेना है, जो कि आप देख रहे हो कि खेल रहे हैं, यहाँ पे सब में जो है फीलिंग्स हैं, ये प्यार मोहब्बत जानते हैं, है ना, लव जानते हैं, केयर जानते हैं। आर्टिकल लिख देना है, एनिमल्स टू हैव इमोशंस। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि आर्टिकल लिखना है आपको कि जानवरों के पास भी क्या है, इमोशंस है। अब देखिए हम लिख सकते हैं आसानी से, love and freedom, these two are the most important in the life of animal और ह्यूमन, ठीक है। तो प्रेम और स्वतंत्रता जो है पशु और मनुष्य के जीवन दोनों के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण है, ठीक है। Both have emotions and can feel the pleasure of love and the pain of separation. तो यहाँ पे सीधा सीधा है कि दोनों जो है भावनाएँ और प्यार और खुशी को जो है अच्छी तरह समझते हैं, साथ ही साथ जो है जुदाई को भी, जुदाई के दर्द को भी, पेन जो है ना उसको भी महसूस करते हैं। सेपरेशन मतलब जुदाई। We can see from our personal experience that if we, if love and care is given to the wild animals, तो जैसे कि हम अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से कह सकते हैं कि अगर हम जंगली जानवरों को जो है लव करें और उनका प्यार करें, ठीक है ना, केयर करें, उनकी देखभाल करें, तो they will become friendly and pet, जो है वो हमारे दोस्त बन जाएँगे, साथ ही साथ पालतू भी बन जाएँगे। And unknown bond of love and friendship develops between the human and the animal, और इस तरह से जो है एक अनजाना सा प्यार और जो है एक बॉन्ड जो है लव का बन जाएगा ह्यूमन और एनिमल के बीच में। Because of the love and the friendship they become a member of our family, of the family. तो इसी लव और प्यार और फ्रेंडशिप की वजह से जो हमारे को ऐसा लगता है कि वो हमारे फैमिली मेंबर बन चुके हैं। जिसके पास पेट्स है वो अच्छी तरह से जानते हैं, मेरे पास है तो मैं जानता हूँ, आप लोगों के पास किसी ना किसी के पास होगा, आपको महसूस होता होगा कि आपके मेंबर्स में से कोई वो नहीं है, दिखता नहीं है, तो आपको बेचैनी सी होने लगती है। We can see in the most popular parks, और जो है हम बहुत सारे बड़े बड़े या अच्छे पार्क्स में देख सकते हैं, children play with the different animals like dog, elephant, parrot, rabbit, cat, they also looks like small child. और जो है वहाँ पर जो आप देखोगे कि बहुत सारे बड़े पार्कों में जो है बच्चे जो है वो एनिमल्स जो है जैसे कि डॉग है, एलिफेंट है, पैरट है, रैबिट है, कैट है, उनके साथ खेलते हुए नजर आते हैं और उनको देखकर ऐसा लगता है कि वो भी जो है छोटे छोटे बच्चे हैं। Like human sometimes they can not live without their parents, और जैसे कि हम माता पिता के बिना हम नहीं रह पाते हैं, इस तरह से एनिमल्स जो है कई कभी कभी जो है वो अपने पेरेंट्स के बिना नहीं रख नहीं रह पाते हैं। और समटाइम्स दे क्राई, और कभी कभी तो वो रोने भी लगते हैं व्हेन समवन हर्ट्स देम, और जब जो उनको कोई उनको चोट पहुंचाता है। Therefore we should never hurt an animal, they also have feelings and emotions as we have, ठीक है। तो यही था एनिमल्स टू हैव इमोशंस के बारे में थोड़ा सा पैराग्राफ आर्टिकल, ठीक है। तो यहाँ पे लिख दिया आपने। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर देखिए।
He said to me I can defeat you in swimming. तो यहाँ पर जो है रीराइट करना है चेंजिंग इनडायरेक्ट स्पीच में। तो इस इनडायरेक्ट स्पीच में क्या करेंगे, तो he said to me है ना, तो यहाँ पे ही टोल्ड मी हो जाएगा, टू तो हट जाएगा, तो ही टोल्ड मी, और फिर आपका जैसे टू हटाया तो उसकी जगह लग गया हमारा दैट, तो यहाँ पर जो आई का हो गया ही, और कैन का हो गया could, defeat का हो गया डिफीट, और यू का हो गया यहाँ पे मी, ठीक है। तो यहाँ पर जो है सॉरी यस ही कुड, यानी कि I can defeat you in swimming, तो I can, तो यहाँ पे ही could defeat मी, ठीक है, इन द स्विमिंग। इस तरह से आप इसको चेंज कर देंगे। Change the following into passive. अब पैसिव वाइज में करना है तो देखो she is cleaning her wardrobe, तो द वार्डरोब आप चाहें तो द लगाएँ ना लगाएँ, लेकिन द लगाने से सेंटेंस अगर अच्छा बनता है तो आप लगा सकते हैं, इंग्लिश में इसकी पाबंदी नहीं है। तो यहाँ पे आप केवल वार्डरोब से भी स्टार्ट कर सकते हैं, wardrobe is being cleaned by her, या तो फिर आप लगा सकते हैं the wardrobe is being cleaned by her, ठीक है ना। तो जहाँ पे सी इज है ना, तो यहाँ पे इस, इसके साथ में बीइंग लग जाएगा, और जो क्लीनिंग है उसकी जगह क्लीन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर हर तो आएगा ही, और वार्डरोब आगे चला गया तो बाई आ जाएगा, ठीक है, तो बाई हर। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पंक्चुएट करना है। पंक्चुएट मतलब इसको सही तरीके से कोमा, इन्वर्टेड कोमा, कुछ भी जो इसमें मिस्टेक है उसको सही कर देना। तो यहाँ पे देखो पहले स्टेट मिस्टेक है कि पहला अक्षर जो है वो छोटा नहीं होता है, आप सभी को पता है इंग्लिश तो स्टार्टिंग से बताया गया first letter always be capital. तो यहाँ पे इट का आई कैपिटल नहीं है तो हमने यहाँ पे इसको सही किया, आई लिख दिया इट, ठीक है, बड़ा इट। फिर इसके बाद में मे रेन दिस इवनिंग, ठीक है, it may rain this evening, तो ये तो पूरा का पूरा सही है, it may rain this evening. अब यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे said the mother, said the mother to her son Anil, तो यहाँ पर यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे कॉमा लगा करके लिख देंगे सैड और इन्वर्टेड कॉमा यूज कर देंगे said the mother to her son Anil, ठीक है, इस तरह से यूज कर देंगे। कुछ भी नहीं है, बस आपको पंक्चुएट का मतलब होता है स्पेलिंग मिस्टेक नहीं ढूंढना, कॉमा और इन्वर्टेड कॉमा और फुल स्टॉप और स्पेलिंग में जो छोटा या बड़ा कहीं है उसको सही कर देना, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट, दो दो नंबर यहाँ से मिल जाने हैं। अब आते हैं हम नेक्स्ट पार्ट पे। नेक्स्ट पार्ट में है translate the following into English, ठीक है। अब मैंने आपको जैसे बताया कि अगर पीडीएफ सॉल्यूशन चाहिए आपको पूरा पीडीएफ आंसर के साथ तो व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर ये क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डायरेक्ट UPMSP model paper की लिंक जो है दे रखी है, तो उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं वहां से पेपर को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। ईश्वर ने यह प्रकृति मनुष्यों के साथ साथ अन्य प्राणियों के लिए बनाई है। क्या करना है, ट्रांसलेट करना है इंग्लिश में, हिंदी दिया गया इंग्लिश में लिख देना है। तो हम लिख देंगे God has created this nature for human as well as other creature, ठीक है, अन्य प्राणियों यानी कि अदर क्रिएचर, दोनों का इस पर समान अधिकार है, यानी कि both have equal right on this, ठीक है। इसके बाद में किंतु मनुष्य स्वयं को श्रेष्ठ समझते हैं, but human consider themselves superior, ठीक है, सबश्रेष्ठ मतलब सुपीरियर, और इसलिए वे प्रकृति के नियमों को तोड़ने से नहीं हिचकते। That is why they do not hesitate to break the law of nature. बहुत सिंपल सा है, चार नंबर मिलने हैं यार दो लाइन लिखने के, ये भी सोचना है, ठीक है। तो इस तरह का पैराग्राफ आपको देखने को मिलेगा और उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। अगर थोड़ा सा भी इंग्लिश आप समझते हैं, टेंसेस थोड़ा सा बड़ा है, तो आप आसानी से बहुत तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अगले पार्ट की बात करते हैं, तो यहाँ पे देखिए आंसर द, इसमें तीस से चालीस वर्ड्स में हमें लिखना है, टू इंटू थ्री है। यहाँ पे बताया नहीं है कि कितने देना है, तो इसका मतलब हमें सारे करने हैं। जब इसमें लिखा हो कि एक करना है, दो करना है, तो हमें उसके हिसाब से करना होता है। How did the doctor react when encounter the snake? The doctor showed great presence of mind on encountering the snake. उसने जो है ग्रेट प्रेजेंस ऑफ माइंड जो है पेश की जब एनकाउंटरिंग कर रहा था वो स्नैक का। ही नीदर जंप्ड नोर टम्बल्ड, और जो है वो बिल्कुल भी हिला डुला नहीं और ना ही वो कूदा जहां पे वो था। He sat on the chair, और वो चुपचाप जो है होल्डिंग his breath, अपने सांसों को रोक करके जो है कुर्सी पर बैठा था। His body was still, यानी कि उसका जो शरीर था ना वो शांत था, but his mind remained very active, लेकिन उसका दिमाग जो है बहुत तेजी से काम कर रहा था, ठीक है। तो इस तरह से आप छोटा सा आंसर, प्यारा सा आंसर, लवली सा आंसर इस तरह से लिखोगे। यही होता है एक टॉपर की पहचान, ठीक है ना। स्टोरी बनाना बेवकूफों का, टॉपर की पहचान सिंपलेस्ट और अच्छा वर्ड। इसके और पार्ट की बात करते हैं तो दोनों में से कोई एक ही करना है, और जब लिखा हो तो दोनों में से कोई एक ही करना होता है, ये ध्यान रखना है।
Why does the world remember Einstein as world citizen? तो world remembers Einstein as world citizen because, तो आइंस्टीन को जो है वर्ल्ड सिटीजन के रूप में जो है क्यों याद किया जाता है, तो इसका रीजन क्या है, because he believed in universal peace, जो है वो पूरा मतलब सांसारिक शांति में जो विश्वास करता था। When there was the rat race for becoming atomic power, जब दुनिया में जो एटॉमिक पावर बनने का चूहे की दौड़ चल रही थी, यानी कि सब लोग आपस में कह रहे कि मैं एटॉमिक पावर, जैसे कि अमेरिका चाहता था कि मैं बन जाऊं, हमारे साइंटिस्ट को लगाओ एटॉम, एटॉमिक जो है बहुत ज़्यादा एटम्स जो हैं वो, अ, डेवलप करें, उसके ऊपर खोज करें। तो जब उस समय ऐसा था कि जब पूरी दुनिया अपने आप को एटॉमिक पावर के रूप में देखना चाहती थी, ही वाज बरीड, और वो जो है आइंस्टीन उस समय इसलिए चिंता, इसलिए चिंता था aftermath of the bomb, यानी कि इस बॉम्ब के जो एटॉमिक जो भी बॉम्ब होगा उसका क्या परिणाम होगा, ठीक है ना। आफ्टर मैथ की बात, मतलब उसको चिंता थी कि ये बॉम्ब तो बन रहा है, लेकिन अगर ये बॉम्ब ब्लास्ट किया गया तो इसका क्या परिणाम होगा। He was really a world citizen who was concerned with humanity, और यही इस ज-, दिखाता है कि मतलब वो जो है एक वर्ल्ड सिटीजन था क्योंकि वो मानवता के लिए चिंतित था, ठीक है। इसके बाद बी पार्ट में जो है अब आपको ए में से कोई एक ही करना था, ठीक है, दोनों मैंने करके बता दिए, तो इस तरह से इसमें से कोई एक ही करना, जो आपको समझ में आता है वही करना, जल्दबाजी मत करना, क्वेश्चन पेपर करने में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, आराम से सोचना चाहिए, टाइम बहुत रहता है, ठीक है, सही तरीके से करोगे। जब स्टोरी लिखोगे तो टाइम कम हो जाएगा, स्टोरी नहीं लिखोगे, स्टोरी का मतलब बकवास नहीं लिखना। हर क्वेश्चन को अगर आप शॉर्ट में सही तरीके से लिखते हो तो एग्जामिनर तीन घंटे का ही पेपर डिजाइन करता है, वो भी जब, जब एक नॉर्मल बच्चा तीन घंटे में करता है, एक थोड़ा सा, अ, तेज बच्चा तो ढाई घंटे में कर देगा और उससे भी तेज बच्चा दो से सवा दो घंटे में कर देता है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जो चीज़ें बता रहा हूँ इसको सुनते रहना, बहुत काम की चीज़ें हैं जो अक्सर नहीं बताई जाती हैं। Mention two instances to show Bismillah Khan love Indi-, loved India and Banaras. तो आपको दो जो है ऐसी घटनाएं बतानी है जिसमें ये पता चलता है कि बिस्मिल्लाह खान जो है वो इंडिया को और बनारस को जो लव करता है। तो टू इंस्टेंसेस में पहला जो है Bismillah Khan refused one of his student offer to start Shehnai school in USA because of his excessive attachment with Banaras, river Ganga and Dumraon. तो यहाँ पर देखो बिस्मिल-, बिस्मिल्लाह खान को जो है उसके एक स्टूडेंट ने जो ऑफर किया था कि यूएसए में शहनाई स्कूल खोल दो, तो उसने जो बिस्मिल्लाह खान उसने रिफ्यूज कर दिया था उसके इस ऑफर को, क्योंकि उसका जो अटैचमेंट था वो बनारस से, रिवर गंगा से और डुमरांव जो है ये भी एक आपका स्पेशल गांव है जो कि बक्सर के पास में पड़ता है, तो उससे बहुत ज़्यादा इनका गहरा लगाव था। उसके बाद में दूसरा जो पार्ट है, the second instance is when Khan Sahab was asked by Shekhar Gupta, जब जो है बिस्मिल्लाह खान से शेखर गुप्ता ने पूछा about moving to Pakistan during the partition, तो जो है कि जब, जब ये मतलब हमारा भारत विभाजन हो रहा था तो शेखर गुप्ता ने बिस्मिल्लाह खान से पू-, बोला कि जो है आप जो है पाकिस्तान चले जाओ इस विभाजन के दौरान, तो he said he would never leave the Banaras. तो बिस्मिल्लाह खान ने कहा उससे शेखर गुप्ता से कि मैं कभी भी बनारस नहीं छोड़ूंगा। तो ये दो घटनाएं जो है ना ये बताती हैं लगाव कि बिस्मिल्लाह खान जो है वो कितना इंडिया से और बनारस से प्यार करता था। क्लियर हुआ, आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं इसके और पार्ट में। तो और पार्ट में या तो आप ये करिए बी पार्ट या फिर इसके और पार्ट को। अगला क्वेश्चन इसका और पार्ट जो है Kezia was a very sensitive girl, तो इसको आपको जो है एग्जांपल के थ्रू फ्रॉम द स्टोरी जो है इसमें आपको बता देना है, ठीक है, बस इतना ही पूछा है। तो Kezia father was very successful businessman yet, और जबकि उसके मतलब फादर जो है बहुत अच्छे बिजनेसमैन थे, सक्सेसफुल थे, पैसे की कमी नहीं थी, फिर भी yet he did not have any time for her daughter Kezia, फिर भी उनके पास जो है अपनी बेटी केजिया के लिए जो है उसके पास टाइम नहीं था। Kezia was very innocent girl, बहुत ही जो है इनोसेंट थी। She just desired some love and time for from her father, जो है केजिया केवल चाहती थी कि उसको थोड़ा सा प्यार और कुछ समय जो है अपने पिताजी से मिल जाए। Kezia felt very bad and hurt when she saw other children with their parents playing, laughing and enjoying. और जो केजिया है उसको जब बहुत ज़्यादा दुख होता था तब वो दू-, जब वो दूसरों को बच्चों को जो है अपने माता पिता के साथ में खेलते हुए, हँसते हुए और मजे करते हुए देखती थी। तो इस तरह से आप जो है आसानी से बता सकते हैं Kezia was a sensitive girl, ठीक है। और इसमें आपने एग्जाम्पल भी दे दिया, छोटा सा एग्जाम्पल जो है ये क्या था, वो कब हर्ट होती थी, जब वो दूसरे बच्चों को देखती थी। इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब यह है चार चार नंबर क्वेश्चन, बड़े क्वेश्चन आ गए। Correct sketch of Santosh Yadav. Santosh Yadav was born in traditional family, जो है ट्रेडिशनल फैमिली में बॉर्न हुई थी। She was born in small village of Joniawas Haryana, और जोनियावास हरियाणा के स्मॉल विलेज में जो है वो बॉर्न हुई थी। The girl was given in the name Santosh which means contentment, but Santosh was not always content with her place in traditional way of life. अच्छा, ये कंटेंटमेंट का तो मतलब जानते हो ना, संतोष, इसका मतलब भी संतोष ही होता है। उसका हिंदी में नाम संतोष रखा था और इंग्लिश में उसको कंटोनमेंट जो है बोला जाता है, ठीक है। But Santosh was not always content, वो उसको संतोष ही नहीं था with her place in traditional way of life, जो है वो अपनी, जो पारंपरिक तरीके से जो है अपनी जगह पे वो खुश नहीं थी। She began living life on her own term from the start, और जो है उसने शुरू से ही अपने शर्तों पर रहना, जीवन जो है अपना जीवन बिताना शुरू कर दिया। Where, wherever other girls wore traditional Indian dresses, जो है uh, दूसरी लड़कियाँ जो है ट्रेडिशनल जो पारंपरिक वेशभूषा वाली ड्रेसेस पहनती थी। संतोष प्रीफर शॉर्ट्स, वो छोटे कपड़े पहनती थी। Santosh did not yield to the tradition, जो है उसको वेशभूषा के लिए जो कोई बाधित अपने आप को महसूस नहीं करती थी। In opposition to her family, और जो है उसके परिवार के अपोजिशन करने पर she enrolled herself in school in Delhi, और जो है उसने अपने आप का दाखिला जो है स्कूल दिल्ली स्कूल में करवा लिया। When her parents refused, और जब उसके परिवार ने जो है पेमेंट देने से यानी फीस देने से एजुकेशन की मना कर दी, तो उसने जो है पायलट मतलब पोलाइटली जो मतलब विनम्रता से जो है इन्फॉर्म कर दिया उन लोगों को कि वो जो है अपना प्लान जो है खुद तैयार करेगी पैसे कमाने का बाई वर्किंग पार्ट टाइम, ठीक है, to pay her school fees. और this shows that she was determined child, और ये दर्शाता है कि वो जो है एक डिटरमाइंड चाइल्ड थी। और उसके बाद जो है she loved a law, she developed a love for mountaineering, और जो है उसको मतलब पहाड़ियों पर चढ़ने के लिए जो है उसका एक जो है लव विकसित हुआ। और she saved money and enrolled herself in course of mountaineering, और उसने जो है कुछ पैसे बचा करके कोर्स ऑफ माउंटेनिंग भी किया, पहाड़ी का पर्वतारोहण जो है किया। और she scaled Mount Everest twice, और उसने जो है दो बार जो है स्केल्ड किया, स्केल्ड मतलब नाप दिया माउंट एवरेस्ट को, जो कि आप जानते हो कितनी ऊँची श्रृंखला है। और this is the achievement of her heroic या हीरोइक कैरेक्टर, उसके हीरोइक कैरेक्टर का जो है ये एक अचीवमेंट थी, एक जो है प्राप्ति थी। उसके बाद में how did Abdul Kalam science teacher try to break the social barriers, तो जो सोशल बैरियर्स जो होता है ना हमारे भेदभाव, उसको जो है अब्दुल कलाम के टीचर ने जो है कैसे तोड़ने की कोशिश की। तो यहाँ पर जो है एन ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण जो है कि भले ही एक ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण थे तो लेकिन Abdul Kalam science teacher tries his best to break the social barrier in the society. He invite Kalam to his house for meal. जो है उसके टीचर ने जो है कलाम को अपने घर पे खाने के लिए आमंत्रित किया और his wife refuses to serve him in her ritually pure chicken kitchen. जो है वो क्योंकि वो ब्राह्मण थे, ठीक है, ब्राह्मण थे, तो वो अपने प्योरली किचन से जो है कुछ भी उसको सर्व करने के लिए उसने मना कर दिया उसकी टीचर के जो है वाइफ ने। तो इसलिए जो है his science teacher, उसके साइंस टीचर ने जो है इंस्टीड ऑफ बीइंग मैड जो है और पागल ना बन करके एक अच्छे इंसान की तरफ जो है खुद सर्व किया अब्दुल कलाम को विद his own hand, अपने हाथों से, ठीक है। After eating he invite Abdul Kalam again, और जो है खाना खाने के बाद फिर से अब्दुल कलाम को उन्होंने जो अपने घर पर फिर से जो है भोजन के लिए आमंत्रित किया। This is an example that the science teacher trying to break the social barriers, भेदभाव को खत्म करने का उनका ये एग्जाम्पल जो है बहुत उत्कृष्ट है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, mention few things that the poet wants to do when he goes to Innisfree. तो यहाँ पर जो है वो क्या क्या करना चाहता है इंसफ्री में, तो वो जो है built a small cabin of clay and wallet, इसके बाद में have nine beans raw and hive for honey bees, और जो है live alone in the bee loud glade, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। अगर आप इसको हिंदी में समझे तो वो सीधा सीधा वो केबिन बनाना चाहता था किसका, मिट्टी और घास का। और उसके बाद में है एक मुसाफिर मतलब बन के वो रहना चाहता था, have nine bean row and hive for honey bees, ठीक है ना। तो वो जो है एक मुसाफिर बनकर के जो खड़ा रहना चाहता था जहाँ तक हो उसको जो है, क्या सॉरी मुसाफिर कह रहा हूँ मैं, <coughs> हैव नाइन बीज ना, है नाइन बी, तो जो है नौ बीन पंक्तियों और मधुमक्खियों के लिए जो है एक छत्ता उसका जो है डिजायर था। उसके बाद में live alone in the bee loud glade, जो है मधुमक्खियों के जोरदार घास के मैदान में जो है वो अकेले रहते थे। तो ये था इंस्प्री। इसके बाद जो है नेक्स्ट और पार्ट है उसको भी आप सॉल्व कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो। ये नहीं करना चाहते तो ये कर सकते थे। Write four lines from the poem described in the syllabus. Syllabus में जो पोएम दिए गए उनमें से कोई भी फोर लाइन्स आपको लिखनी है, तो ये मैंने अपनी मर्जी से लिखा, आप कोई भी पोएम जो आपको याद हो वो लिख सकते हैं, इसमें तो कोई डिस्कशन वाली बात ही नहीं है। इसके बाद जो है central idea of the any of the following लिखना है। रेन ऑन द रूफ का सेंट्रल आइडिया, विंड का central idea, no man are foreign का सेंट्रल आइडिया, तीनों में से कोई एक लिखना है। देखो सेंट्रल आइडिया एनी वन, ध्यान रखना, यही चीज तो बोला जाता है कि पढ़ा करो बार बार, तो तीनों में से कोई एक ही लिखना है, मैंने तीनों बता दिए हैं। Rain of the roof, in the poem rain of the roof the poet highlight the soothing and healing quality of nature. Nature के बारे में जो भी उसको आ, मतलब कह सकते हैं ना सुखदायक और उपचारक गुण जो है ना उस पर प्रकाश डाला है। और the poet voices out the feeling awake after a rainy day, जो एक बारिश के दिनों में जो फीलिंग आती है ना उसके बारे में जो है बताया गया। The poet exhibits that the rain brings the poet maximum happiness, उसको बहुत ज़्यादा मतलब उस रेन की वजह से when he is lost his in dream and so many fancies go on revolving in his mind in his mind. और जो है ये बरसात के दिनों में जो है खो जाता है अपने सपनों में, उसके माइंड में बहुत सारी चीज़ें जो है चलती रहती हैं। He loves the pattering of soft rain on the roof, ठीक है, तो जो है वो पैटर्निंग करना चाहता है, loves the pattering of soft rain on the rain. Pattering मतलब होता है जो वहाँ पर पैटर्न बन रहा है, जो बरसात गिर रही है तो उसको जो है बहुत ज़्यादा उसको अच्छा लगता है, ठीक है। तो ये सेंट्रल आइडिया जो है आप बता सकते हैं। रेन के बारे में इसमें बताया गया, central idea of the poem wind का बता देंगे। इसी तरह से विंड का भी मैंने लिख दिया है। तो इसमें मेरे को हिसाब से तो आपको स्कूल में सिखाया हुआ कि विंड किस लिए बनाई गई है, क्या मतलब क्या कविता कहती है, जो central idea of no man foreign ये भी आपको बताया गया। तो मैंने यहाँ पे आंसर लिखे हुए, आप आराम से इसको पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, कोई इशू नहीं है। इसमें बहुत सिंपलेस्ट वर्ड को मैंने यूज किया ताकि किसी को भी समस्या ना हो। In the poem wind give us the strength to face the challenges, जो हमें विंड क्या है ये हमेशा जो है चुनौतियों का सामना करने की शक्ति देने के लिए जो है ये इसका मतलब सेंट्रल आइडिया है। और the author advise us to strong in mind and body, जो हमें ऑथर क्या कहता है कि हमें जो है अपनी बॉडी और माइंड से जो स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। The wind will be our friend when we are strong, और जब हम मजबूत होते हैं तो जो है विंड जो है हमारी क्या होती है, वो फ्रेंड होती है। Here winds represent the difficulties and challenges that we face go through in our lives, we should face our challenges bravely with courage. तो यहाँ पे जो विंड है वो क्या रिप्रेजेंट करती है, वो डिफिकल्टी और चैलेंजेस जो हमारी लाइफ में हम फेस करते हैं उसको रिप्रेजेंट करती है। और हमें जो है हमेशा जो है चैलेंजेस को फेस करना चाहिए पूरी बहादुरी के साथ में, करेज के साथ में, ठीक है। We we have to be strong when there are difficulties, और जब भी परेशानियां तो हमें मजबूती से जो है खड़े होना चाहिए in the life so that we can face them boldly, ठीक है, ताकि हम उनका जो है विश्वास के साथ या बोलते साहस के साथ में जो है बोल्डली मतलब साहसतापूर्वक सामना कर सकें। और central idea of no man foreign उसका भी हमको बता सकते हैं यहाँ पर। तो जो है सेंट्रल आइडिया इसका क्या है, नो मैन फॉरेन का तो केंद्रीय विचार जो है हम क्या कह सकते हैं कि यहाँ पर जो है ये ह्यूमन बीइंग जो है ना लिविंग ऑन द अर्थ होता है, ये not different from each other. जो भी इस संसार में पृथ्वी पर आदमी रहते हैं वो एक दूसरे से भिन्न नहीं है। We share the same land, हम जो है उसी भूमि को शेयर करते हैं जिसपे दूसरे लोग रहते हैं, हम वही खाना खाते हैं जो दूसरे खाते हैं, हम वही हवा लेते हैं जो दूसरे लेते हैं, और वही सूरज की रोशनी लेते हैं जो दूसरे लेते हैं, वही पानी पीते हैं जो दूसरे पीते हैं। हैव इमोशंस, और ऐसी इमोशंस यानी कि हमारे अंदर जो भावना है वो सबके पास है, ठीक है। हेट वार, हम सभी लोग जो है युद्ध को जो है, युद्ध से नफरत करते हैं, लव और पीस में जो है विश्वास करते हैं, शेयर करते हैं कॉमन लाइफ एक दूसरे के साथ में। तो ये सारी चीज़ें जो है इसमें बताई गई है। Hence we should not discriminate against each other on the basis of nationality. तो हम जो है अपने आप को मतलब जातिवादी या फिर नेशनलिटी का मतलब हो गया राष्ट्रीयता के नाम पर जो है हम है एक दूसरे से भेदभाव नहीं करना चाहिए। जब हम सब कुछ साझा ही करते हैं तो राष्ट्रीयता के नाम पर हम जो एक दूसरे से भेदभाव नहीं कर सकते। This is the root cause of hate, ignorance, और यही जो है मेन रूट कॉज है, मेन जो है प्रॉब्लम है हमारे जो है आपसी भेदभाव का और जो है इग्नोरेंस का, और जो है हमारे को कहाँ पहुंचा देता है, वार के कंडीशन पर, डिस्ट्रक्शन यानी कि हमारे को तबाह करने के कंडीशन में पहुंचा देता है। We should believe in the universal brotherhood and love. जो हमें जो है स-, सार्वभौमिक बोल सकते हैं, यूनिवर्सल मतलब सार्वभौमिक भाईचारे और प्या-, प्यार पे जो है विश्वास करना चाहिए। ये है सेंट्रल आइडिया। उनतीसवां जो क्वेश्चन है, give some examples to show that Toto was naughty monkey. तो ये आपको एग्जांपल देने, आप तो न, ये पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ चुके हो, उसकी बदमाशियाँ तो आपने खूब मस्ती से पढ़ी होंगी। तो जो है वो क्या कर देता था, उसके जो ब्लेजर वगैरह है ना उसको फाड़ देता था पूरी तरह से, दीवार के जो है उस पर वॉल पे जो उसने लगाया था कवर उसको फाड़ दिया था। टोटो जो है वो मिस्टीरियस मंकी था जो, ठीक है, वो जो है पेट्स को जो है उनको भी परेशान कर देता था और जो है डोंकी के का-, कान वान काट देता था, खींच देता था और किसी को सोने नहीं देता था। ये सारी की सारी परेशानियाँ, इसमें से कोई भी दो तीन लिख देना जो आपको समझ में अच्छे से याद आ जाए, ठीक है। और जो लंच टाइम में जो एक बार तो उसने लार्ज डिश ऑफ राइस उठा लिया डाइनिंग टेबल से और जो है खाना शुरू कर दिया। और जब उसके ग्रैंड मदर ने जो है टोटो को खाते हुए देखा तो थोड़ी सी चिल्लाई और टोटो ने जो है उसके ऊपर ही, अ, जो है एक प्लेट फेंक दी, ठीक है। और, अ, the aunt of the narrator came forward, और जैसे ही, अ, उसको फे-, फेंकी तो उसके सामने आया तो Toto threw the glass of the water at her, तो उसने जो है ग्लास ऑफ वाटर भी उसके ऊपर फेंक दिया। और उसके बाद में क्या करा उसने, टोटो ने जो है डाइनिंग टेबल से जो है डिश, अ, पुलाव वाली डिश जो है पिकअप किया और भाग गया। और जहां पर वो बैठा कहाँ पे, जैक फ्रूट पे, जो जैक फ्रूट जिसको क्या बोलते हैं हम, कटहल का पेड़ पे बैठ गया और रिमेंड देयर आफ्टरनून, और आफ्टरनून तक रहा वहां पर और ईट द राइस, और उसने जो भी राइस लेके गया था वो खाता रहा। After that he threw the plate and broken into pieces, और उसने जिसमें खाया उसी को फेंक दिया और टूट गया। तो इस तरह से बदमाशियां जो आपको लिखनी थी, ठीक है, naughty monkey. What was Johnsy believe, what was मतलब जॉन्सी क्या चाहती थी और what Behram do for her. तो यहाँ पे Johnsy suffering from the pneumonia, she believe if the last leaf of the creeper falls, और उसको विश्वास था कि जैसे क्रीपर का लास्ट लीफ जो है वो फॉल होगा जो है वो हमेशा पक्का जो है बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जो है मर जाएगी। तो बहरम जो है उसने वो जानता था कि जॉन्सी का जो बिलीफ है regarding this fall of leaf वो जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि उस समय जो है क्या हो रहा था कि उसको पता था कि श्योरली फॉल होगा। वो, अ, उसको किसको पता था, ये, अ, जो नरेटर था, जो ऑथर था, उसको पता था, क्योंकि ही सेड नथिंग, और वो जो है उसको पता था ये चीज़, और वो चुपचाप बाहर चला गया। उसने डिसाइड किया कि वो जो है लीफ जो है वॉल पे पेंट कर देगा, और जो है, अ, क्योंकि उस टाइम क्या था कि उसको श्योरली किस लिए पता था कि वो स्टॉर्मी नाइट थी, मतलब हवा चल रहा था, तूफान चल रहा था, पत्ती तो गिरनी थी, इसलिए उसने जो है सोचा कि वो डिसाइड करेगा कि मतलब उसने डिसाइड किया कि वो पेंट कर दे ताकि जो है इट वाज रेनिंग हैवीली, और बहुत तेज बरसात हो रही थी, वो पत्ता गिरना ही था, तो उसने जो है पेंटिंग कर दिया, ठीक है, अपने, अ, कंप्लीट कर दिया जॉब को, और जिसकी वजह से जो है इस, ये एक मास्टरपीस बना और जिसने जो है जॉन्सी को बता, बचा लिया, ठीक है। इस तरह से आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी एंड, अ, अंतिम क्वेश्चन पे पहुंच चुके हैं। Suppose you are the guru, uh, how will you persuade your disciple not to live in the kingdom of fools. तो अगर आप गुरु होते तो अपने जो डिसिपल्स हैं उनको, शिष्यों को जो है आप कैसे मना करते। तो वर नेवर नोज।
What fool has in mind, तो कोई भी नहीं जानता कि एक जो फूल है ना, मूर्ख है, उसके दिमाग में क्या है। So it always risky to live among the fools, तो इसलिए जो है मूर्खों के बीच में रहना मूर्खता है, ठीक है, ये भी चीज़ बताया। रिस्की मतलब जो है बहुत खतरनाक है। The guru in the story tells his disciple, अपने शिष्य को क्या बोलता है, the king and the minister are all fools. उसने बताया कि अपने शिष्य को जो राजा है और मिनिस्टर है वो सभी के सभी क्या है, मूर्ख है। They won't last very long, ठीक है, और जो है उनका जो है समय मतलब बहुत दिनों तक वो रह नहीं सकते, क्योंकि आपको पता है कि वो मूर्ख है। And you can not tell what they will do to you next, और आप ये भी नहीं बता सकते कि ये दोनों जो मूर्ख हैं ये आपके साथ <laughs> आगे क्या करेंगे। मतलब अभी सोचा उन्होंने कि अभी बोलेंगे इसको मार दो उसको मार दो, तो आप भी ये भी कल्पना नहीं कर सकते कि उनका अगला कदम क्या होगा। Their behaviour is not predictable, यानी कि उनका जो आप मतलब भविष्य का अंदाजा ही नहीं लगा सकते। प्रिडिक्टेबल मतलब हम कहते हैं भविष्यवाणी, उसके जो बिहेवियर के बारे में हम भविष्यवाणी नहीं कर सकते, कब गुस्सा हो जाए, कब नाराज हो जाए, कब मारने को बोल दे, कुछ भी। आई वुड नेवर एडवाइस, जो यहाँ पे गुरु क्या बोलता है, I would never advise anybody to live in such place as it seems tempting but in fact may pose problem any time in the life. तो मैं ऐसी जगह पे किसी को भी रहने की सलाह नहीं दूंगा जहां पर कोई भी चीज़ जो है सही नहीं है और कभी भी उस किसी की लाइफ में प्रॉब्लम आ सकती है। One should think twice before making any hasty decision. अगर कोई फिर भी अपना मतलब ये करना चाहता है तो वो जो है सीधा सीधा उसने बोल दिया कि भैया इस अगर आप ऐसा डिसीजन लेना चाहते हो तो आप खुद सोच लो एक बार, एक बार क्यों दो बार सोच लो, ट्वाइस का नाम ले लिया उसने। अब इसके बाद में इसके बी पार्ट की बात करें, मिशन मेरिट खत्म करेंगे और शेयर जरूर कर देना, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपका suppose the little boy in the story lost child found his parent, अगर एंड में जो है उसके पेरेंट मिल जाते हैं जो बच्चा खोया था, तो डिस्क्राइब करना उसकी फीलिंग कैसी होंगी, उसकी रिएक्शन कैसे होंगे अपने वर्ड्स में, ठीक है। तो देखिए after getting the parents back the fear and the panic gone away, जैसे ही उसने अपने पेरेंट्स को देखा यानी कि वापस प्राप्त किया तो उसका फियर डर था, डर था जो उसको दर्द था वो सब कुछ भाग गया। ही स्टॉप्ड क्राइंग इनकॉन्सिबली, जो है उसने जो मतलब एक तरह से सांस उससे कुछ करके नहीं हम मतलब रोते हैं, तो उस तरह का रोना जो उसने बंद कर दिया, स्टॉप कर दिया। He refuses to accept even those things that he had wanted a little while ago, और उन चीज़ों को भी उसने मना कर दिया जिसको वो मेले में आया था कुछ समय पहले, जिसके लिए वो मांग रहा था, उन सब चीज़ों को भी मना कर दिया। Everything else loses value in his eyes in the presence of the parents, और उसकी आंखों में जो हर चीज़ों की जो है मूल्य खत्म हो चुकी थी उनके माता पिता की उपस्थिति में, कि उन्होंने अपने माता पिता को उसने देख लिया। He his laughter and happiness came again and insecurity and fear gone when he got his parent. और यहाँ पे बोल दिया कि उसका जो है हंसी, उसकी मुस्कान, उसकी खुशी सब कुछ वापस आ गया, और उसका जो एक इनसिक्योर महसूस कर रहा था, वो डरा हुआ महसूस कर रहा था, वो सब कुछ भाग गया जब उसने अपने पेरेंट्स को देखा या प्राप्त किया या उनसे मिला, ठीक है। तो इस तरह से हम जो है अपने आंसर्स को लिख सकते हैं। सिंपलेस्ट वर्ड, कम से कम सही शब्द लिखिए, आंसर नहीं काटे जाते। मुझे पता है, मैं बोर्ड की कॉपी चेक कर चुका हूं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। Thank you very much, have a good day. Share करना बिल्कुल ना भूलें। पीडीएफ प्राप्ति के लिए आप व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हैं, बाकी आप यहां से कॉपी कर सकते हैं। हैव ए गुड डे, और नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे फिर से मेरिट मिशन का नेक्स्ट वीडियो लेकर के।